हेलो एवरीवन, मैं एम बी सिंह आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल MERIclass में स्वागत करता हूं। जैसा कि पीईटी एग्ज़ाम होने वाला है तो इसके लिए विज्ञान प्रश्नोत्तरी श्रृंखला शुरू की जा रही है, जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को रखा गया है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ पर होता है? आरबीसी का निर्माण शरीर में कहाँ पर होता है? तो आरबीसी का निर्माण शरीर में अस्थि मज्जा में होता है। इसको बोन मैरो भी कहा जाता है। कहाँ पर होता है? अस्थि मज्जा। यह शरीर की हड्डी के मध्य भाग में पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्तकण का जीवन काल कितने दिनों का होता है? लाल रक्तकण डब्ल्यूबीसी सॉरी आरबीसी का जीवन काल कितने दिनों का होता है? तो आरबीसी का जीवन काल 120 दिनों का होता है। रक्त के कण का लाल रंग होने का कारण क्या है? हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन में हीम नामक रंजक जो पाया जाता है वह एक लवण होता है और इसी के कारण रक्त का रंग कैसा होता है? लाल होता है। और इसका टाइम पीरियड 120 दिन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्वेत रक्त कण का जीवन काल कितने दिनों का होता है? तो श्वेत रक्त कण का जीवन काल कितने दिन का होता है? एक से चार दिनों का होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्वेत कण को और क्या कहा जाता है? तो श्वेत कण का दूसरा नाम क्या है? ल्यूकोसाइट है। ल्यूकोसाइट्स के नाम से श्वेत कण को जाना जाता है। यह शरीर की प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत करता है और शरीर की रोगों से सुरक्षा करता है। नेक्स्ट है, लाल रक्त कण को कहा जाता है। तो लाल रक्त कण को क्या कहा जाता है? एरिथ्रोसाइट भी कहा जाता है। डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट्स और आरबीसी को एरिथ्रोसाइट्स के नाम से भी जाना जाता है। शरीर का ताप नियंत्रक है। तो शरीर का ताप नियंत्रित करने वाली ग्रंथि कौन सी है? हाइपोथैलेमस ग्रंथि को शरीर की ताप नियंत्रक ग्रंथि कहा जाता है। यह ग्रंथि ताप का नियमन करती है शरीर में और इसे मास्टर ऑफ मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को, और इसे मास्टर ऑफ मास्टर ग्रंथि अर्थात पीयूष ग्रंथि पर जो नियंत्रण रखती है उसे हाइपोथैलेमस ग्रंथि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मनुष्य की सर्वदाता रक्त समूह है। यूनिवर्सल डोनर मनुष्य का कौन सा ग्रुप है? तो ओ जो ग्रुप है उसे यूनिवर्सल डोनर माना जाता है। मनुष्य में चार ग्रुप पाए जाते हैं, ए, बी, ए बी और ओ। ओ को सर्वदाता माना जाता है और ए बी को सर्वग्राही माना जाता है, अर्थात ये सभी रक्त समूह को रक्त दान कर सकता है। सर्वग्राही किसे कहा जाता है? यूनिवर्सल रिसेप्टर, यानी सभी से जो ग्रहण करे उसे सर्वग्राही कहा जाता है। ए बी, ए बी ओ और ए बी यानी सभी रक्त समूहों से रक्त ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रक्तचाप मापने की इकाई को क्या कहा जाता है? ब्लड प्रेशर किससे मापा जाता है?
तो ब्लड प्रेशर मापने की इकाई को स्फिग्मोमैनोमीटर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ब्लड बैंक किसे कहा जाता है? तो ब्लड बैंक प्लीहा को, स्प्लीन को कहा जाता है, ठीक है। इसी को रक्त का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भोजन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? तो भोजन का पाचन मुख से प्रारंभ हो जाता है, ठीक है, मुख से ही भोजन का पाचन प्रारंभ हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है? तो पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है? छोटी आंत में होता है, इसे स्मॉल इंटेस्टाइन कहा जाता है। पित्त रस का स्राव कौन करता है? पित्त यानी बाइल जूस का स्राव कौन करता है? तो पित्त का स्राव यकृत करता है, परंतु इकट्ठा कहाँ होता है? तो इकट्ठा यह आपका पित्ताशय में होता है, ठीक है। स्राव कहाँ से होता है? इसका स्राव आपका होता है लीवर से, यकृत से, लेकिन इकट्ठा जहाँ पर होता है उसको पित्ताशय कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए संचित होता है। तो विटामिन ए यकृत में संचित होता है और इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है। प्रमुख रूप से इसकी कमी से रतौंधी हो जाती है, ठीक है, जीरोप्थैल्मिया हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत जो है शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे छोटी ग्रंथि। तो सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? पिट्यूटरी ग्रंथि है। इसे मास्टर ग्लैंड्स भी कहा जाता है, हिंदी में इसे पीयूष भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि कहा जाता है। इसका वेट होता है दशमलव जीरो सिक्स ग्राम। वेट याद रखिएगा, इसका वेट कितना होता है? दशमलव जीरो सिक्स ग्राम होता है। ये आरओ में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मनुष्य में कितनी जोड़ी पसलियां पाई जाती हैं? मनुष्य में कितनी जोड़ी पसलियां पाई जाती हैं? तो 12 जोड़ी रिब्स मनुष्य में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शरीर में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो शरीर में हड्डियों की कुल संख्या कितनी है? हाउ मैनी बोन्स पाए जाते हो? 206 बोन्स की संख्या पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी है? तो शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी होती है? छह सौ उनतालीस मसल्स बॉडी में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लार में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा होता है? लार को ही सलाइवा बोला जाता है। लार में प्रमुख रूप से टायलिन पाया जाता है। कौन सा एंजाइम? टायलिन पाया जाता है। लिंग निर्धारण कहाँ से होता है? लिंग का निर्धारण कहाँ से होता है? तो पुरुष के क्रोमोसोम लिंग निर्धारण का जिम्मा किस पर होता है? पुरुष पर होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, मनुष्य का हृदय ह्यूमन हार्ट होता है कितने कक्षों में बटा होता है? तो मनुष्य का हृदय चार कक्षों में बटा होता है। स्तनधारियों का हृदय चार कक्षों में बटा होता है, दो आलिंद और दो निलय पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, शरीर में गुणसूत्रों की संख्या, क्रोमोजोम्स की संख्या कितनी होती है? तो छियालीस होती है क्रोमोजोम्स की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? त्वचा को शरीर का सबसे बड़ा अंग माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? सॉरी, शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तो तंत्रिका तंत्र शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शरीर में अमीनो अम्लों की संख्या कितनी पाई जाती है? तो शरीर में 22 प्रकार के अमीनो अम्ल पाए जाते हैं, लेकिन पूछा जाए कि मुख्य रूप से कितने शरीर में अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है, तो 10 अमीनो अम्ल की शरीर को बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि मानव शरीर को कितने अमीनो अम्ल की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो 10 अमीनो अम्ल की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शरीर में प्रतिदिन यूरिन कितने लीटर पेशाब या यूरिन बनती है? तो डेढ़ लीटर शरीर यू, यूरिन का उत्पादन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूत्र दुर्गंध देता है, इसका कारण क्या होता है? तो इसका कारण होता है यूरिया के कारण। ठीक है, नेक्स्ट है, मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? तो इसका पीएच मान कितना होता है? छः होता है। शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फारेनहाइट में, सैंतीस डिग्री सेल्सियस में और 310 केल्विन में होता है। ठीक है, मानव शरीर का तापमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर में टीबिया नामक जो है हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो टीबिया नामक हड्डी आपकी पैरों में पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दांतों और हड्डियों की संरचना के लिए आवश्यक तत्व कौन सा है? तो कौन सा तत्व आवश्यक है? कैल्शियम और फास्फोरस आवश्यक तत्व है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, रुधिर को थक्का जमने में कौन मदद करता है? रुधिर को थक्का जमने में सहायता कौन करता है? तो प्लेटलेट्स करती हैं ब्लड क्लॉट में। नेक्स्ट है आपका, मस्तिष्क और सिर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो मस्तिष्क और सिर के अध्ययन को फ्रेनोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फ्रेनोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्वसन के दौरान सर्वाधिक मात्रा में ली गई गैस कौन सी होती है? तो नाइट्रोजन गैस। वायुमंडल में इसका प्रतिशत कितना होता है? अठहत्तर परसेंट। तो जब हम ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं उस दौरान नाइट्रोजन की मात्रा भी अठहत्तर परसेंट पहुंचती है। ठीक है, लेकिन इसका उतना ही वापस उत्सर्जन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जीवित जीवाश्म एबंडेंट गैस कौन सा होता है? तो फोसाइल्स होना चाहिए, यहाँ पर गैस नहीं होगा। तो साइकस को जीवित जीवाश्म की उपमा दी गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मिनी माता रोग किसके कारण होता है? तो मिनी माता रोग जल में मरकरी मतलब पारे की अधिकता से मिनी माता रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? तो मानव त्वचा का जो अध्ययन करता है स्किन का, उसे डर्मेटोलॉजी कहा जाता है। अध्ययन करना डर्मेटोलॉजी और अध्ययन करने वाले विशेषज्ञ को डर्मेटोलॉजिस्ट कहा जाता है, त्वचा विशेषज्ञ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कीड़ों के अध्ययन करने के विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो कीड़ों का अध्ययन, कीट पतंगों का अध्ययन एंटोमोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। एंटोमोलॉजी हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है, पित्त किस अंग के द्वारा पैदा होता है या पित्त रस का स्राव कौन करता है? तो यकृत करता है। और ये कहाँ इकट्ठा होता है? तो पित्ताशय में एकत्रित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन करता है? तो मानव शरीर में रुधिर बैंक का काम कौन करता है? तिल्ली, स्प्लीन या इसी को प्लीहा भी कहा जाता है, ठीक है, इसी को रक्त का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? तो शरीर में हीमोग्लोबिन क्या करता है? ऑक्सीजन का परिवहन करता है शरीर में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हीमोग्लोबिन में क्या होता है? तो हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है? तो लोहा आपका हीमोग्लोबिन में पाया जाता है, ठीक है। ग्लोबिन प्रोटीन होती है और हीम नामक जो रंजक होता है वही लोहा होता है, और जब ये इस प्रोटीन से मिलता है ग्लोबिन से तो रक्त का रंग कैसा हो जाता है? रेड हो जाता है। नेक्स्ट है आपका, मानव शरीर में खून किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? तो किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? हिपैरिन नामक प्रोटीन के कारण मानव शरीर में रक्त नहीं जमता है। नेक्स्ट है आपका, रुधिर में प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी का निर्माण होता है? तो लिम्फोसाइट जो है एमपी एंटीबॉडी का निर्माण करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाओं का शमशान किसे कहा जाता है? वही आ गया क्वेश्चन, कब्रिस्तान या शमशान, तो प्लीहा, तिल्ली या स्प्लीन को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? तो क्रेब्स चक्र श्वसन प्रक्रिया के दौरान संपन्न होता है और पाइरुविक अम्ल का निर्माण होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? तो मानव शरीर में यूरिया का निर्माण यकृत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रक्त में अशुद्धियां किस अंग में जाकर छनती हैं? तो रक्त की अशुद्धियों को छानने का काम किसका है? वृक्क का है, किडनी का है। मानव शरीर में दो किडनियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्वसन की क्रिया कहाँ संपन्न होती है? तो श्वसन की क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है और तभी हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। इसी कारण माइटोकॉन्ड्रिया को शरीर का ऊर्जा बैंक भी कहा जाता है, पावर हाउस भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इतने ही क्वेश्चन थे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक इसे शेयर करें। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए जल्द से जल्द आप लोग कमेंट करें।